नमस्कार, मैं Dr. Roopa Manglani और आज का हमारा टॉपिक है अरस्तु में यूनानी और विश्वव्यापी तत्व। ये टॉपिक बीए थर्ड ईयर के लिए है, लेकिन कंपटीशन में भी पूछा जाता है, इसलिए इसे ध्यान से समझे। तो हम सभी जानते हैं कि अरस्तु एक यूनानी विचारक था और अरस्तु के चिंतन में यूनानी तत्व हमें बाकायदा दिखते हैं और 150 यूनानी नगर राज्यों के संविधानों का अध्ययन किया अरस्तु ने और उसके बाद अपने विचार रखे। उसे यूनानी राजनीतिक संस्थाओं का पूरा पूरा ज्ञान था। यूनानी जाति की श्रेष्ठता की अवधारणा का वो प्रतिपादन किया उसने और दास प्रथा का भी समर्थन किया। इस प्रकार उसका ये विश्वास था कि नगर राज्य सामाजिक संगठन का सर्वश्रेष्ठ और उत्कृष्ट रूप है और उसने शिल्पकारों और श्रमिकों को नागरिकता से वंचित रखते हुए भी सीमित नागरिकता का विचार रखा और उसके संपूर्ण विचारों पर यूनानी प्रभाव दिखता है, परिलक्षित होता है। जहाँ तक विश्वव्यापी तत्वों का संबंध है, मानवीय प्रकृति तथा राज्य के उद्देश्य की अरस्तु ने विवेचना की। उसने कहा कि मनुष्य एक राजनीतिक प्राणी है और उसने कहा कि राज्य का उदय जीवन की सुरक्षा के लिए हुआ और श्रेष्ठ जीवन की प्राप्ति के लिए ही इसका अस्तित्व बना हुआ है। इस प्रकार अरस्तु स्वतंत्रता और समानता के बीच भी उचित संबंधों की बात करता है। वह कहता है कि संविधान की अधीनता में व्यतीत किया जाने वाला जीवन दासता का जीवन नहीं, वरन उच्चतम कल्याण का जीवन है। इस प्रकार अरस्तु ने स्वतंत्रता का अर्थ मनमाने ढंग से जीवन व्यतीत करना नहीं, वरन कानून के पालन में ही स्वतंत्रता को निहित माना। विधि की सर्वोच्चता के सिद्धांत का वो प्रतिपादन करता है, लोकमत और परंपराओं के महत्व का भी प्रतिपादन करता है। अरस्तु शासन के अंगों की सुस्पष्ट विवेचना करता है। उसके अनुसार सरकार के तीन अंग हैं, असेंबली, मजिस्ट्रेट और जुडिशरी। उसके द्वारा बताए गए सरकार के तीन अंग ही आगे चलकर व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के समान ही बने। इसी साथ, इसके साथ ही उसने शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत की आधुनिक धारणा का वह जनक माना जाता है। वो उसने उदार लोकतंत्र का अरस्तु ने समर्थन किया। अरस्तु एक और तो लोकतंत्र के उग्र रूप या भीड़ के शासन का विरोधी है और दूसरी ओर वो सभी प्रकार के अधिनायकवाद और तानाशाही का भी विरोध है। अतः हम कह सकते हैं मध्यम मार्ग का भी उसने सिद्धांत दिया। कैटलिन तो उसे मध्यम मार्ग का दार्शनिक कहता है। अरस्तु का राजनीतिक दर्शन यूनान की पृष्ठभूमि पर आधारित था, हम कह सकते हैं, लेकिन उसकी राजनीतिक दृष्टि यूनान की सीमा से कहीं आगे थी। उसके राजनीतिक दर्शन पर यूनान के विचारों का प्रभाव तथा वैश्विक समझ भी परिलक्षित होती है। तो इस प्रकार हम अरस्तु के विचारों में यूनानी और वैश्विक तत्व दोनों देखते हैं। आप इसका अध्ययन करें और आगे हम बात करते हैं। धन्यवाद।